वो भी ध्यान में रखना है और मुझे आज का सिंगिंग चाहिए तु इन्हों ने गा के सुनाया अब अच्छली ये गाना जो है ये पंजाबी फोक है और जाका ले कावा तेरे मुझे खंड पावा तो दम उस वक जो हमने गाय थे बक्षी जी भी थे बक्षी जी भी बहुत कि प्यार करते थे मुझे बोलते स्माइलिंग सिंगर आ गया तो प्यार करते थे तो उत्तम जी ने का कि ये गाना है बक्षी जी चाहते हैं कि तुम दिल से गाऊ और अनिल जी मूड में थे वो लेकि तेको तुमारे लिए यहाँ भी चैलेंज है कि तुम अच्छा गाओ त तो आप stamp paper लेके आया हूं, stamp paper लेके आया हूं, मैं sign कर दूगा घदर के सारे गाने आप मुझसे कovाना, तो पहले काओ, मैने यही काना पहले कर गाया, और next day जुवाले आये और stamp paper पे मुझे sign करवाये, यह फेक्ट है, मुझे क्या पता कि फिल्म हिस्ट्री हो जाएगी ब्लगबस्टर हो जाएगी और वही हुआ तो यह सारे मेडिया सुन रहे हैं अगर जो भी कमाया हूँ और जो भी घर वार है अगर आप बोलोगे एक हुकुम दे दूगा आप हुकुम तो करिये यह मेरा गाना हितना और अपयार देते हैं तो मेडिया को मेरे स्टाइल में जाओ दाल रहा हुकुम तो मैं सोच में पड़ा इतना सांस मेरे मेरे में मैं इतनी ब्रदिंग होगी अंदर में इतना ताकत होगा क्या मेरे को अब मैंने उपर वाले को याद किया क्योंकि कोई भी काम करने से पहले आल्माइटी को तो याद करना पड़ता है तो मैंने उपरवाले से कहा इनको बताया नहीं मैंने बाद में बताया मैंने मैंने कहा कि मैं definite I will try my level best मैं उपरवाले को याद किया और देड़ दो घंटे में गाने हो गया और इन्हों ने क्या आंसर दिया होगा मुझे मैंने कहा कि कोई गल्ती हो गई होगी फिर से गवाली जीएगा बोले जर्ने की तरह तुमने गाया है हाँ ये कंप्लिमेंट ये हमेशा मैं हाँ तो मैं बोला क्या बात है और उसका सबसे अच्छा परिणाम ये देखने को मिल रहा है कि जिस दिन से गाना रिलीज हुआ है उस फर्स चार से लेकर आज शिक्स्त डे पर इस इस दे नमबर वन ट्रेंडिंग सॉंग्स ओन यूटूब और अक्रॉस ओल स्ट्रीमिंग प्लाटफरम तो इसके लिए बनता है इस पे रिल्स हैं, शॉट्स हैं, इंस्साग्राम पे चले जाए हैं, यूट्यूब पे चले जाए हैं हर को इस गाने का इस्तिमाल कर रहा है यहाँ पर मितुन आइधिंग ये सवाल आपसे बनता है उत्तम सिंह सहाब का यह कॉंपोजिशियन जब ओरिजिनल था, आप इसे आज रिक्रेट किया है और इस अगें ट्रेंदिंग आपसे रिक्रेट किया हैं हाँ चैलेंजिंग इट वस फॉर यू एक ओल्रेडी कॉल्ट सॉंग, एक ओल्रेडी कल्ट फिल्म का गाना एक ओल्रेडी लेजंडरी सिंगर उसके साथ एक बार फिर से रिक्रेशन हाँ वाज जर्नी फोर उड़ जा काले कावा विन वी आज़ेटिंग इट इस पहले तो मैं इस पर्टिक्रिक्रियट गाने के लिए मैं रिक्रेशन शब्ट से ही मैं क्या कहता हूं, मैं उसको जोड़ता नहीं हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि रिक्रेट जो होता है जिसको बोलते हैं कि फिर से पेडाइश जो इतनी खुबसूरे चीज हो गाना जो है वो उसके पेशकस से नहीं होता है जो रू होती है उसके तर्ज में होती है उसकी पोईटरी में होती है तो जो चीज उत्तम सिंग जी और श्री आनन बक्षी साब अलड़ी क्रियेट कर चुके हो मैं उसको री क्रियेट करने वाला कोई होता नहीं तो मैं उससे बिलकुल उस वर्ड से मैं थोड़ा दूर बागता हूँ मैं उसको री-प्रेजेंट किया है हम अरेंजमेंट कहते है जिस तरीके से तो सच बॉल यू तो मेरे लिए बहुत आसान काम था क्योंकि कोई चीज इतनी सुन्दर हो तो यू कांट गो रॉंग विट इट मुझे सिर्फ कैफल रहना था कि मैं उसको खराब ना कर दूँ तो यह गाना अपने आप में एक प्राथना समान है मुझे लगता है भारत देश के लिए लोग इस तर्स से छोटी-छोटी बातों से बहुत प्रेम रखते है और एटिंग सबसे बड़ी बात मेरे लिए था कि मैं इसलिए टेंस नहीं था क्योंकि मेरा इंटेंशन यह था नहीं कि मैं अपने आपको दि पेस दिया बहुत फ्रीडम दिया कि आप अपने मताबिक कीजिए अपने वक्त से कीजिए बहुत वक्त भी दिया और इसी का परिणाम है जो आज इतना लोग उसको आधर भी दे रहे और पसंद भी करने क्या बात है क्या बात है लेकिन यह जो सवाल अभी हम आपसे पूच यह आपको जरूर मिले हैं अब ही इसके लिए और हुप ऐसाड़ हम घर उम्लतYour होनिये एक आप तरफ के लिए उर अप परकहां कम शांव भी इसके लिए मेरा काम सभ़ाश पुष्ण। देखिए, ये हिंदुस्तान में गाने बहुत बने हैं, फोकलोर से जुग फिल्मों में गया है, ये मुझे लगता है कि भारत का पहला गाना है, जो कि फिल्मों से फोकलोर में गया है, फिल्म से फोकलोर में जाने वाला ये पहला गाना है, मैं जब एक बार शूटिंग करने अपने उस पे सारंगी पे पजा रहा था, तो मैं हिल गया, मैंका भाइसाब बुले यह तो गदर फिल्म का गाना है, और मैंने देखा कि जगे जगे राजिस्थान में उस गाने को लोग गा रहे थे, सारंगी के ओपर, तो मैंने उत्तम जी को आके बोला, मैंका आपने इतिह हैं, तो यहां पेहट हुए, पुराने गाने, पुराने सौ साल पुरानी ठूमरिया, गजल, यह सब दो सौ साल पुरानी आई, लेकर ऐसा कभी नहीं हुआ, कि बॉलिवुड से हम फोल्क लोड में जाएं, तो यह कामिया भी इसकी निश्यती थी, और मुझे कोई आशर भी जगे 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 से कॉंप्लिमेंट आ रहे थे, मैं जब ऐसे स्क्रिप्ट राइडर भी जब सोचता था, और इस गाने का अलाप मेरे मन में आता था, और सीन के पीछे चप्चा चलता था, तो मेरे खुद रूंटे खड़े हो जाते, और गदर में जगे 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 खड पसंद नहीं आता, मैं भी 18 साल का था, तो मुझे भी वही चीज पसंद आता था, जो गहरी होती थी, जो 22 साल का था, तभी भी वही पसंद आई, मुझे आज तक नहीं समझा है यूथ को कौन सी चीज है जो पसंद नहीं आती है, क्योंकि मैं भी तो 18 साल का था, कभी 22 का, 24 तो मेरे से ज़्यादा उरिंटेड बंदा कोई था ही नहीं कभी लाइफ में मुझे ऐसा लगता है तो ये गाना उस वक भी जब बना रहे थे उत्तम जी ने बनाया और बक्षी सामने लिखा तो सब का जब ये पहली बार गाना बना तो लोगों को यही था यह पता नहीं है यूद को गाना पसंद आएगा नहीं पसंद आएगा तो ये सब बेकार की बेमतलब की बाते होती है जो अच्छा होता है, हमारे देश का संसार के देश का यूथ बहुत समझदार है, हर आदमी में भावना अए, हर आदमी में वो है, तो इसलिए मुझे कोई आश्यर नहीं हुआ, मुझे मालम था करि गाना यहать होगा, कि मितुन ने बहुत अच्छा रिक्रेट किया तो मैं मितुन की बाज़ा बोलता रिक्रेट नहीं कह रियारेंज किया है वो गाना था उसी गाने को इनोंने क्योंकि जब मैं मितुन जी से मिला थो और मैंने कहाता कि घदर के गाने बनाने और ये दो गाने रहेंगे तो दो सेक कि मैं उसकी आत्मा को रखना चाहता हूँ, ne काुए नग дог बूले जिल्च करना का मचिछ करना चाहता हूँ, से क्लियर थी और पिच्राजेशन के बाद बहुत सारी जगे से मुझे फोन आ रहे हैं कि गाना कमाल है, सनी अच्छा है, अमीशा अच्छी है, तारा सकीना की जोड़ी क्या लग रही है, क्या गाना है, क्या गाया है इनोंने, और ये कहां थे इतने सालों से, लोग पूछ रह पर में थुने कमाल कर दिया, और ये को अर बात आ रही है, क्या अब हमने तो क्या किया, बखसों से अपने शादी के जोड़े निकालने मेरी बीबी ने चुरू कर दिया है, और मेरी कपड़ी मेरे पुराने कपड़े निकालने चुरू कर दिया है, और देखना चुरू कर जिना उनको के यार आपने ऐसा ऐसी चीज़ा याद दिला दिया यह भी मेड़ पास आया अमेरिका से मेरिका किसी का मैसेज आया बुले यार वो हमारे शादी के कपड़ यह थे नहीं अब हम पंजाब में फोन किये कि वहां घर में बखसे में मिल जाए तो हम मगवार है तो कि अपनी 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 फिद्रे बोलते रहते हैं कोई बोलता 10 करोड कोई बोलता 15 करोड कोई बोलता 17 करोड मेरे पास तो हिसाब ही नहीं है कितने लोगों का फोट ऑल मुझे इतना मालूम है आठाट शोज होते थे एक दिन में रात को दो बजे का भी शूआ है तो सुब Hertz को यह वारत की नहीं है कि कैसे हो सकता था कि पांच हजार लोग बैढ़े हैं रात काने बन रहे हैं और डैक्रों को भी तो और विए वह यह वह दे मने और एक पाने संग है're को पूरे भारत का वो जो पूरे भारत के इमोशन के संग मैंने केलना चाहता था गदर सुप टूके संग जरासी भी मेरी गलती से ब्रैंड के लिए अगर मैंने की तो खा जाएगी भारत की जंता मुझे कि यह क्या कर दिया आपने तो मैं हमेशा कथा चाहता था जो कथा राइट कथा हो जिस मैं हो हाओ आफर से हैंदा था गदरात inflammation में में क्यूच min चरा थाता र जराधी मैं लिए और अइसी कता सुनाना चाहता था था जो पांच मिठ मैं तो शक्तिमात जी गवाए मेरे पाद तो वह इनवरात्री का दिन था में वह पूजा कर सिल करनाधा और मुझे बोल तो बोलता ही नहीं था, जुप रहते थे हमेशा, आये मेर पास, कि चलो, मैंने का यार, कनिया लांगरा को जुमाले, उसके बाद चुलते हैं, मैंने का यह कुछ सुनाने हिंगे, थोड़ा जटका तो लगा, शक्तिमान आज बोल रहा है, लेकिन मैंने का क्या वने वाली है, पुछ नहीं अंदर मुझे कमरे में ले गए, सेम रेक्शन हुआ जो पहली रेक्शन हुआ, उन्हों ने मुझे आइडिया सुनाया, मैं कमरे में तहनने लगा, इस बार भी ऐसी कमरे में तहनने लगा, एंड, जुवाण बिलीव, मैंने सीधा सणी सर को सुनाया, पांश पांश मुझे लगा जाए, वो कहानी ही राइट कहानी होती है, यह तो मुझे आस तक समझ आई है, और कई बार ऐसा होता है कि हम लोग में चले जाते हैं, तीन घंटे के नरेशन में कहानी समझते हैं, तो 80% वो जो चोड़िये जाने दीजे, लेकिन पांच मुट में समझ तो सोचलो बात बन गए, तो पांच मड़ में कहानी समझा गए थी, फिर बेशक हमें दो साल लगे लगे लिखने में, वालग चीज है, लेकिन गदर टू के ब्रैंड को जूज नहीं करना था, उसकी आत्मा को जूज करना था, गदर बात बन गदे का इंतार, तो हम लोग क को बीए सर एक थोड़ी से लेकिन नाराजगी भी है, कि सिर्फ अभी तक आपने 11 अगस को फिल्म रिलीज होने वाली एक टीजर दे के छोड़ा हुआ है, ट्रेलर का इंतिजार है, कुछ और देखनी पारें, डूंड रहें, किदर से मिलें, कुछ मिलें, तो है, अभी तेल कि गदर के नए गाने आसान नहीं थे, क्या बात, समझें ना, सहीद कादरी साब ने लिखे इनोंने बनाए, मगर अपने मूं मुया है, विट्टु मनने वाली बात नहीं है, लेकिन सत है, कि इनोंने बहुत कमान के गाने में पुरा भारण जुमे गानों, और इनके बहुत सेंसिबल और सेंस्टिव इनसान है, जिनका नाम है, मिथुन बाभू, ये इनोंने गदर वन के गानों की, वो गानों की लेवल को ध्यान में रखते हुए ही काम किया, कि यहां भई, इतनी मेलोडी, इतना सब इसमें था, उसकी जो ग्रेवटी थी, उस ग्रेवटी को हम कैस के साथ हम कैसे चलें, पूरे ध्यान, पूरे दिमाग, पूरी तवज़ों से उसके संग चलें और इनोंने बनाए हैं, दो गाने उसमे अरजीत में गाए हैं, मैं तो कहूँगा है, काथ कोई लाए नारब सुना दे तो सुना दे नहीं तो चली आने दीजे, आने देते हैं, कोई जूमने दीजे लोगों को, थोड़ा तो सर देके मुझा एसा लगता है कि बहुत देर से, जैसे मेरे पास इतने सवाल इस फिल्म को लेका कि इस फिल्म को मैंने तब भी देखा था, जब मैं सिफ स्कूल में जाता था और मैं अब देख रहा हूँ, जब मैं खोड एक को अपनी जिन्दगी परिस्तिया समझ लगा हूँ, ऐसे मारे में बड़े सारे दोस्ते जो आपसे कुछ सवाल पूछना चाते हैं, लेकिन हाँ, ये कंडिशन पर मैं इनको सवाल पूछने दोंगा आगे, कि उनके सवालों के बाद आपको हमें एक तुई गाना दोनों लो बस इतना बोलेता हूँ, इससे जादा कुछ नहीं बोल सकता, गाने इनोंने बहुत एट बड़ा है, मगर ये इनके जीवन का बेस्ट कार है, ये में देगते हैं, पिर तो इसके बारे में जानकारी लेनी जरूरी है, हर आदमी ग्रू होता है, हर आदमी अच्छा होता है, ह पिर पहले आप अच्छी बात आई है, हम गदर का एक बहुत कॉंसर्ट प्लान कर रहा है, हम बाकएदा क्यूंकि हम प्रेस के लिए खास लूप से उन गानों का प्रीमिर प्लान करना चाहरे है, बाकएदा लाइव उनको पेश करना चाहरे है, तो मैं चाहतो है, वह को बचा के रहा है, हम आपकी बारी है, आपके सवाल पूर सकते हैं, शर्मा जी आपने कहा कि गदर जो थी वो आइटम बं था, तो इसको आप क्या कहेंगे, मैंने यह नहीं कहा, गदर आटम बं था, मैंने का जब दूसरी का था आएगी, तो मुझे फील होना चाहिए कि ए मुझे ऐसा लगता है कि गदर टुकी कता, जब मुझे लगा कि एटम बं है, तो ही मेला है, मेरे सौन ट्रिव्य में यह बात मैंने कहिए, और मुझे ऐसास हुआ, और यह हंड़िट परसंट मुझे लगा कि ऐसी कता है, तो मैं लेके आया हूँ, गदर तो गदर थी, गदर कि गदर के लिए कोई शद बोलने की जरूरती नहीं है, जब एक बोलना काफी क्या गदर थी नहीं है? मीज़ अरह अमने इस्तं media के था ठिए हैं अजब कादे आफ सरे लिए ुप एल्यर भी एक रिये गा लेखिया है तो उसका हुआ एक एस्तं अचाओ किया है और उसको पूरी तरीका से पिशिया है क्या है तर कि stellar जभी स्वाल लगजार के लिए Y desenvolज लाफ रवार की लिए बार खुशे लिए ल कियों की अबड़ास मोर्वाद केודה लैं तो लिए कि आसके लोक कि अब्समाइब थ्हात के लिए याफ लाफ बुरा हावाज है मैं सनी जी के लिए गाया और इन्होंने कह दिया था कि देखो मैच होना ची ये सनी जी के लिए लेकिन ऐसा मैच हुआ कि आप सब लोग जानते ही हैं और पूरे दुनिया में तवाही मच गई अभी फिर से मिठन जी ने उसी कहाने को अलग ट्रेटमेंट दिया इन्होंने music का ट्रेटमेंट, chorus का ट्रेटमेंट, singing का ट्रेटमेंट तो सबसे अच्छी बात ये लगी कि लोगों को वो लोगों के दिलों में छूँग गया वो चीज सबसे बड़ी बात ये है और चार दिन नहीं हुए है पांच करोर्स अलमोस्ट जोज है और 20 लाक्स 20 लाक्स उसके लाइक्स है चार दिन में तो तो थैंच तो गॉड और अलमोस्ट विशेश के आपका उदित नारायन मतलब सिंगिंग अलमोस्ट 43 एर्स और मैं उपरवाले से प्रार्थाना करूंगा और जिस तरह आप लोगों ने प्यार दिया है ऐसे देते रहिए तो मैं अभी छोडने वाला नहीं हूँ ये जंक सर्मारी काउन बार बाश विजय के शिए इसमी तो ट्वीस था है एंड़पम भुखार था है इस बार क्या उख़़वारे आप ये पढ़े पढ़ी देखो तो ज्यादा बेटर नहीं सारे चीजे आप याँ को खोलना चाहते हो पढ़े के लिए तो रखो ना पूरा भारत पूछ रहा है कि क्या उख़़ रहा है इंडियन फिल्मों को बहुत पसंद किया जा था पाकिस्तान में पाकिस्तान के अंदर गदर मुझे लगता है कि वहां की सबसे सपंटब फिल्म हो गई है पाकिस्तान में और आधा किस्तान बेस्तान को पाकिस्तान इंडिया के लिए विए बनती है ताकर रिश्टे मजबूत हो सके पिश्ली गदर में भी अमने यही कहाता कि महबतों से ही सारी दुनिया चलती है महबतों के बिना कुछ नहीं चलता और हम और इसके अलाबा हम और कह भी क्या सकते हम तो कही सकतेए इस में भी हमने कुछ गहा है और लेकिन वस्तामने लोग शुन आने हैं कि पक medal के आवाम तो सुनती है दूनों तरफ इस तरह हैं जी सरह खंडना करत और जबूज गया चुछनिया में यह श्कुन मतलब जिविद की ही, यह उसका कोई राज नहीं है, डोनों के दिल में सनी और अमीशा दोनों के दिल में तारा सिंग और सखीना बसा हुआ था और दोनों प्रूम्टम की है, कि वह उसकी जो है, उसका उसकी जिम्मेदारी उन डोनो उन्होंने इतना अच्छा काम किया है, उसके लिए में जो दोनों को हैं आपको और सबको दनेवात देना चाहिए, उन दोनों का ही गुन है, कि वो उस करेक्टर को फिर जर उसी तरह से निभा पाए है, So, I'm thankful to them and they have done the magic, not me. So, I'm thankful to them and they have done the magic, not me. अच्छे बात हैस्च मुझेश साथाटि आतने हैसे अच्छे पास रिम्स का इटे बादे संbowनेे तो वे कि दॉठोर के आ अजी सारे खेल कोल दें अनिल जी अनिल जी सर जितंदर सिंग आपको पुझमा जो ख़ल नाएक जिस अमरेश्पुरीजी ने रोल निवाया था आज उनको आप किकना मिस करतें मैं बहुत मिस करता हूँ अमरेश्जी को उनको हमें क्या पूरा विश्व भारत सर कोई मिस करता है और काश तीन लोग हैं जिनको जो इस फिल्म में नहीं हो पाया अमरेश्जी विवेख शॉब बक्षी साहब और उन सब को हम सब मिस करते है इस को रिक्लेश किया सर उसके जाना चाहेगा अभी सर ये भी फिर मेंने का अफर सारी चाहिए पूरल्ड है कुछ बढ़ने क्लिए रहने दो ना पिक्चर ग्यारे अगस केलिए कुछ तो रहने दो अनि जी मिश्टी अमरीश जी से जुरी त्रिविया बता सकते न को इनको अमरीश से जूरी ट्रिविया बता सकते पर उन्होंने कान ही ती और वो उनकी परफॉमेंस में दिखा है अम्री जी का कोई रिप्लेस्मेंट है नहीं ना उनको कोई बदब साथ अनिल जी माई क्वेस्टन इस या राजीब हाँ बख्षी साथ तो नहीं है तो आपने साइद कादरी को क्यों जाना उत्तम सिंख के है फिर भी आपने मिट्रण जी को क्यों जाना देखिए ऐसा होता है कि उत्तम जी है उत्तम जी के गाने हम लही रहे थे एक समय और वक्त के स अ हर चीज थोड़ा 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 बदलती है हमें थोड़ी-थोड़ी नहीं सांग चाहिही लगा कि जिस्तरह की सांड मैं सोचता हूँ वह मित्तम जी जाद के जी इसकीला बेक्न जीतला को ब्याना जान जीतली及 मिनादनि जए नहीं भी प्याखिशम उर्दिं छान क्याना वाक्शी साब के आगा यह अचान जाती हो यह यह अगा हैं पुछ वोह ए भूख इस एक शन्गी कर भूनी के नादे हैं मेरे फादर मुझे कहां करो। कि इतिहास को नहीं जानोंगे तो भवश्यक बनानी पाऊगे तो वो जो काम है जो हमारे बजर्गों ने किया है जो पेट्रियोटिक सॉंग्स मदन मोहन साफ के रहे हैं हकीकत फिल्म के गाने और भी इतने सारे जिंटरी गाने हैं वो मेरी मेरे सिस्टम का बिलकुल हिस्सा है लेकिन जैसे आपने का कि एक आर्टिस्ट जो है वो अपनी अधर से दुनिया को देखता है तो जब मैंने गदर्टू का नरेशिन लिया अनल जी ने मुझे बाकएदा डिनर पे बिलाया था और उन्होंने मुझे दो घंटे का नरेशिन दिया और उस वक मैं बड़ा मुता मैं इंटिमिटली इन्वाड थे नरेशिन में और बाकाइदा नरेट करते करते इनके आंखस से आंसू हा गयते और हमें दस मिनट का ब्रेक लेना पड़ा मैं जीसों से बहुत मुतासर हुआ इस पूरे घड़ना से मुतासर हुआ और फिर जो वो कहानी है जिसमें देश भक लेड़ा प्लीजिए जिसमें आपका जो आपका जो वाद जावाद जावाद जब सुनते हैं तो एक विजुनाज़ाशिएशन पी रिजिसके आपका जो हस्बूग नीचर है अपकी बॉड़ी लाइंगवज है वो कहीड वो आपके जो गाने है यहां आपने शुरू में जिकर किया ज़रने का तो शार मेरी नजर में गलत हो सकता हूं एक स्पिल रिवर की तरह था इस चीज़ के बारे में कुछ आप कहेंगे कि मतलब आपने बीदीव शब्त का इस्तमाल कि यहां पे बहुत डीप करना है तो उसके बार में थोड़ा औ यहां एक हापी आटिजूट, स्माइलिन, सिंगर वो शायद यहां पे आपको उसको थोड़ा कंट्रोल करना था देखिए काम जो है आप कितना भी काम कर लीजी लाइफ में लेकिन जो जिसको हम वर्कॉलिक बोलते हैं वो जो जो जिसको काम करना है वो काम को छोड़ता नहीं है और वो लगा रहता है तो बिंगे फार्मर सन मतलब एक किसान का बेटा होते हुए एक ड्रीम थी कि मुझे सिंगर बनना है तो बहुत मैंने सेक्रिफाइज किया लाइफ में तपस्या की है ये भी एक तपस्या ही है कि आज बाइस साल के बाद भी एक यंग म्यूजिक डिरेक्टर मुझे से गाना गवा रहे हैं और वो खुश होते हैं तो उपरवाला ये कहता है कि उदित नारेंग अभी भी जरनी बागी है तुमारा तो अच्छा काम अगर करें लाइफ में तो आप सब लोग एप्रिशेट करेंगे ही तो म्यूजिक एक ऐसी चीज है ये तो एक अथा सागर है बड़े बड़े गुनी जन बोलते हैं कि एक जनम क्या साथ जनम भी कम है म्यूजिक संगीद के लिए ये सही लता जी का भी आशिरवाद उतना ही मुझे मिला हमेशा मुझे उन्होंने आशिरवाद और प्यार दिया बोले उदित ना रहें छोड़ना मत लगे रहना कुछ है जो मैं तुम्हें आशिरवाद दे रही है तो इस सब कई बाते हैं और आज देखिए मैं इतनों सालों से इतने सालों से लगा हुआ हूँ और ये चलता रहेगा ये सिलसला क्यामत से क्यामत तक जी मैं जी सॉरी मैं जब मैं आपका ये घदर टू का घाना मैंने पहली बार देखा तो मैंने तानसेंड जी को हिस्ट्री में पढ़ाया है ये सुनाया है लेकिन आज बता रहा हूँ वो सनी जी जिस तरह से वो सारंगी लेके बैठते हैं और एक्सपेशन देते हैं और अमिशा जी का एक्सपेशन में देखा तो लगा कि सनी देवल जी तानसेंड के रूप में मुझे नज़र आया है ये सही है और आज एक मिजिक डिरेक्टर ने इतना मतलब मैं बयाद नहीं कर सकता हूँ कि मैं सोच में था कि मैं कर पाऊंगा कि नहीं लेकिन ये नहीं कर सकता है ये और आख्याद पर नहीं प्राइब करता है ये क्या था जी अट्यों मैं आप टेलिए रखा था इसलिए मैं एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि बहुत अच्छी बात और नहीं पूछी कि अधिर जी का जो प्रजेक्शन जाना जाता है प्यूंकि देखिए ये गाना जो है जब रिलीज हुआ था मैं दसवी कक्षा में था और उस टाइम पर जिस आर्टिस्ट ने उसको गाया है उसको बाई सालों तक जीया है इतने कॉंचर्ट में परफॉर्म किया है इस पार्ट आफ इस मुसल मेमरी उनके पुरे जहन में वो धुन और वो अप्रोच बैठा हुगा है उसको अनलर्न करना और एक जुमियर आर्टिस्स के साथ बैठ कर क्योंकि मैं इनको कॉंपलिमेंट करना चाहूंगा कि जब उन्होंने मेरे साथ इस पर सेशिंस किये बिलकुल मुझे लगा वही उर्जा इनके अंदर होगी जो शाय जब एक न्यू कमर जो कोई जो हंग्री होता है जिसके अंदर एक क्रेटिव थर्स होती है वही उर्जा के साथ वही डेडिकेशन के साथ मेरे साथ रियर्सल्स किये और उनने आपने सही बोला कि आपने देखा होगा कि पूरे पूरे लाइन एक एक सांस में ने गवाया है एक उर्जा काले कावा तेरे मुः बिच खंड पामा पहले की अप देखो मेरा अभी सांस नहीं पहुंचता लेकिन Ino नहीं घुआ है वोले आपके लिए चैलिंज हो और अब गात हो तो मज़ा जाएगा हमने कोशिश किया है उर लोग लोग इतने पसंद कियें तो आप लोगों के सामने है और मैं क्या बता हूँ जितनी भी तारीफ किया जाए थैंक्स टू मेडिया कि आप सब लोगों ने इतने सालों से इतना प्यार हम सबको दिया है और जब तक रहेंगे देते रहिएगा थैंक्स टू जी जिन्होंने ये फिल्म बनाए और अपकोर्स अनिल जी तो केप्टन आप दो शीप है तो क्या आपने एक एक सेंग क्या लिया होगा आपने एक ही जलक में मुझे पता चल गया लोगों को पता चल गया कि क्या खुब्सुरत लग रहा है मामला जहां पर हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं इस टाइमलेस मेलेडी को वहां पर जब आपने वह जो आपने तार छेड़ दे था कि दो काने तो होने ही होने और अपने आपस पूछ ले कि मैं निकला गड़ी लेके तो सर अकर उसका एक अनप्रग बश है चोटा साही से अगर यह आपको यह भी बता दूं कि मिठुन जी ने मुझसे कहा कि आपने जो पहले गदर में गाया मैं निकला गड़ी लेके मुझे और उससे ज्यारा पावर्फुल भाइस है यह इसमें सिंगी तो मैंने कहा थी तो इतना पावर मेरे पास तो है नहीं अभी मैं 20 साल यहां आग च तो सोचा सोचा कमाल हो गई लेकिन मतलब मुझे लगता कि आप लोग अफिश्ट करेंगो उस बात को भी एक घंटे में एक मुखड़ा और एक अंतरा फिनिश किया हम लोगों ने फिर इन्होंने कहा कि चाय पीते हैं आदा घंटा रेष्ट करते हैं फिर सेकंड अंतरा ले मैंने उसके लिए तो ट्रिटमेंट भी बहुत अगड़ा है मैंने इनको कहा कि जो आप मुझे सुनाएं है म्यूजिक वो उसमें आप कंजूर्शी मत करना ये रखना आप वाइस इतना आपने पावरफुल वाइस लिया है इतना मेरे से आपने मेहनत करवाया है तो गड़िले के मैं निकला ओ गड़िले के ओ रसते पर वो सरक में एक मूड आया मैं थे दिल छोड़ आया रब जाने कब गुजरा अमरित सर हो कब जाने लाहौर आया मैं थे दिल छोड़ आया क्या बात है फिलाल गदड़ू के सारे गाने आपको अगर सुनना है तो फीवर एक सो चार फिम पर आ जाना सुना दूंगा बॉस विलाल सर्थ आप इचनी उंदा फिल्म लेकर आ रहे हैं मिथन देखे आपने तो कह दिया कि मैं उस गाने के वारे मैं भी कुछ जादा बात नहीं करूँगा छोटी सी ट्रिव्या दोगा प्लीज जाते जाते हैं वो एक ट्रिव्या देके ही चली चाहिए कि वो कौन सा गाना जो पहले इतना हला मचा दिया है कि लोग हमें कॉल करके पूछ रहा है कि यह दो गाने तो हमें चाहिए ही चाहिए एक तो मैं निकला गटी देखे दूसरा आरीजी सींग के साथ वो गाना कौन सा नाम तक नहीं पता हम लोग को थोड़ी सो ट्रिव्या देदी जो उसके बारे में तो गाना उसकी खास बात यह है कि सारे गाने जो है वो मुंबई में जब अनल जी थे हमने तब कंपोज हुए और रिकॉर्ड हुए यह वो एक ही गाना है जो अनल जी को मैं टाइम से डिलिवर नहीं कर पाया और उनका शेड्यूल था वो निकल गहते शूट करने के लिए और काफी चिंतित भी थे वो आजमेकर की गाना मिला नहीं है शूट करना है तो मैंने उनसे कहा कि अनल जी आप विश्वास कीजिए और वो विश्वास करते हुए बिना गाने लिए वो शूट पर चले गए और फिर मैंने बाद में उनको गाना भेजा और अकॉर्डिन टो अनल जी उनको लगता है कि जो गाना उनके गैर मौजद्गी में रिकॉर्ड हुआ उनको लगता है कि वो आल्बम का बेस्ट गाना वाँ तो हुआ मंदि जी Boulder को बने ले कि यू पिर निचाना की पर में गाने की जाएघन पूर्स ग्रव político कि अफ्ञ दिया हुआ है कि घी ने एक वे करने वाल हैं एक सब कुछ नहीं हम डिवील करें लेकिन का ना हम है वाऀंब जशंस प्लिषिजर का तो आप ज़रूर प्लीज उसमें आईए और सिफ मैं नहीं उदिजी हमारे बाकी के सारे सिंगर्स अलका जी को भी मैं आज मिस कर रहा हो आने पाई किसी रीजिन से लेकिन उनकी आवास भी उतनी ही खुबसुरत है जो औरी निल में थी और मुझे लगता है कि उतन जी आनन बक्षी उदित नरा हो जाए क्योंकि हम इस साइमलेस मेलेडी को सलीब है क्यों नहीं इनका दिमांड है कि आप एक लेन वो सुना दे और अचे एक बात आप से कहाना है आप तो मुझे बोल रहे हैं मेडिया के सामने सामने कि भाई इतना माल कमा रहे हो मुझे क्या दोगे अब ये पिक्चर पा एक दूब आप साथ की अवाई सालते में आपके साथ यहीं करता हूं तो तो तांकियो तो थैंकियो सो मँच इस कूप सूरसे सुपाइशन है कि मिठुंजिसे भी आप प्रामिस करवा हो कि अभी आगे की जो फिल्में होंगी एक आप इनके अपने कंपोजिशन का भी गान मुझे मेलना ची जो रिस्पॉंस जी की आवास को मेला है पूरी दुनिया से प्रामिस अभी उल्टा बनता है अप मुझे ऑन रेकॉर्ड प्रामिस कीजिए कि मेरी अगली फिल्म में मेरा औरिन्मिल गाना आप गाएंगे इतनी खूबसूरत से सब्बर को जो हम तै कर रहे हैं जहां पर कस्मे वादे सब चल रहे हैं साथ में और सबसे पहले तो एक बार फिर से आप तीनों लोग को तहे दिल से शुक्रिया कि ग्यारा अगस का जो हमारा ये इंतजार है इसको और इतना बड़ा बना दिया आप सब को बहुत बहुत जाल और इस लमेट में मैं अनंद भख्षी साथ को को मिस कर रहा हूं और अत्म जी को बहुत बहुत थन्यवाद कि उन्हों ने ऐसी ऐंडेस मेलोडी मुझे थी अजिए बैठो या ज्याया स्नीन लुक अरे लोग लोग सर कामरा तो मोवा जोम होता है यह पुरवी पुरभी पुरभी हाजी सलभ है आप पाद ये हैं सहय सहय साथ pessoas इस ऑद ग्लेकिसा सहय से ग्यात और इसे सबस्क्राइब को जा रहा है तो यह बैस सब्सक्राइब क्यों पर पारिया प्रश्क लिए खरवतिक निद्गूप गई। ऑजोगेशने का शंके और भी अजिए दिदूफे तुक्षट तुक्षट बिंधेरे रच्फट भी जूएंगेशनारी में बाइविकार पुंदी तुक्षट निदावानित त्यों उसके निद्दिद एक लिद्दावज़े श्यानि करें फालने कंद मितन शोड़ दो प्लीज मितन शुट दो लो मितन शूब दन डन पिछ से तुर्या पर एक शॉब्स कि रहे का जार पिए। तेंक यू